नमस्कार दोस्तों मेरा नाम फोटो देवी है इंडियन बेजफूर चैनल में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों हम फी रहा हुए एक नए रिस्पी के सांद तो चले चलते हैं चूले के पास और सबसे पहले हम बनाएंगी इत का चूला और वीडियो कमारे पर लाज से देते पानी बिल्कुल नहीं बचा हुआ है तो अब देख सकते हैं पानी जो है मीची बिल्कुल नहीं बचा हुआ है अब सब पासे देख लीजिए तो दोस्तों पानी डालने का या कारण होता है ताकि हम अरहर का छिलका आसान तरीके से उतार सके तो यह फूलने के बाद पानी में जब गरम लगता है तो इसका छिलका अरहर का सिकुड जाता है उसके बाद जो है इसका छिलका बहुत ही असा है जो यह डो है कि दो इसमें चपर होς चिद्चिताहड की आऊ जग गी तो हम समझ की कि आरला कर थे एक है ऊवाज पशक करना है तो चलिबंसे आफ पानी प़ई चलिब डिन सीड़े या है तो इसमेंसे जो इक त्लिकना दल Website तो कराही को हम नीचे उतार लेंगे, और नीचे रख़के इसे हम चला देंगे ताकि नीचे जलेना, अब मोटी कराही है काफी दर्म है अभी है, तो यहाँ पर हम दे शुरीनी फ्यलाया हुआ है, तो अरहाट को हम इस पर रख देंगे, और फेला देंगे, ताकि यह बंधा ह और आखो, यह बंजे को यहाँ काफा है वहाँ आखो के घीचतर आखो के ह dispुमाजअ है तो मतार को आखो हम ढीको होः टिडेंगे, नीचे टोहाँ होः लेलादका है थाले काफू शीला लेको mówią को हर को हमने भून लिया थो इसे हम पाच घंटे के छोड़ देंगे थंडा रहेंगे तो पाच घंटे वीट गये हैं तो आप सब देख सकते हैं कि जो हर को हमने पाणी डाल कर हलका सा आग से बूना हुआ था तो भाब के काळा तो अरहर को अब हम दर करेंगे तो चलिए इसे हम दर लेते हैं तो यहां पर हमने चकरी दिया हुआ है और नीचे हमने जो है बुड़िया विछाया हुआ है तो थोड़ा हम डाल कर इसे हम दरेंगे तो इसी तरह सेह जितना अरह लिये हमें इसको हम एक बार दर लेंगे तो अरहर को हमने दर लिया है तो आप सब पास से देख सकते हैं यह एक बार में जो है ज्यादा डाल नहीं निकला हुआ है तो यह अभी पुरी तरह से कंप्रीट नहीं हुआ है तो इससे हम एक बतन में उठा लेंगे इसको पुरी तरह से डाल बनाकर आप सब को लाइक करना शेयर करना कमेंट करना है तो यहां पर नहीं बड़ी ची तरह लिया हुआ है कि राएं में हम पानी को सबसे पहले डाल देंगे दारे हुए अरहर को हम पानी में डाल देंगे अरहर को हम पानी में हाठ ड़क इस तरह से चला देंगे ताकी इसमें जो चीलका अरहर का लकडी हुए वह उपर आजा citrus है पाहतानी को पर जो है अरहर का लकडी जो फिलका वह उपर हो गया है तो इससे हम चालकर अलग करलेंगी असल मीरक देंगी तो अरहर को हमने एक पानी धो लिया है दुबारा इसमें हमने पानी फी डाला हुआ है तो इसमें जो छिलका और लकड़ी था वह निकल गया है तो अब इसे हम पानी से बाहर निकाल लेंगे तो यहार हमने चैर पाई पे जो है चटाई रखा हुआ है तो इसे पे हम अरहर के जो एक रात बीच गया है वहां साड़ी को उटाएंगे तो आप सब पासे देख सकते हैं कि एक रात भीगोने से डाल जो है फुल गया है अब इसका शिलका जो है सुखाने के बाद बहुत असानी से उतर जाएगा आप सपा से देख लीजिए तो अब इसे हम एक बरतन में भरेंगे और चलेंगे च्छत पे तुखाने के लिए तुचलते हैं च्छत पे तो यहां पर हमने च्छत पे पनी फलाया हुआ आप हमने चाहते हैं तो आप उसमा है तो काथी प्रम कौल है यहां है यहां नहुत तरह से सूप जाएंगे तो इसे हम दिन में दो तीन बार चला देंगे ताकि अब जोई पुली तरह से सूप जाए गया तो इधर हम पहुंच गए हैं अपने अरहर के पास तो आप सब पास से देख ली दिये यह हमारा बहुत अच्छे से सूख गया है तो अब हम अरहर को ले चलेंगे नीचे अरहर को हम 5 घंटे के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए सपहले तो काफी धूप में हमने सूखाया हुआ है अगर हम गरम डाल दर देंगे तो इसका जो है अरहर का डाल तूट जाएगा बैँब सता है तो आप देख सकते हैं दुवारा जो है अरहरध दरने से डाल जो है अलब हो रहा है छिलका उसका अलब हो रहा है तो इसी तरह हम सारे जो है डाल को दर्का रखेंगे तो हावा बहुत तच्छी चल भाई है तो अब इसका हम उसाकर इसका उतार लेगे तो आधा में पनी विछाया हुआ है तो इधर आप देख सकते हैं कि अरहर का छिलका जो है इतने ज्यादा में निकला हुआ है तो आप हम लोग इसे मूसर से लेकर इसकी छटया करेंगे ताकि जो छिलका लगा हुआ है तो आप हम दाल को पराहिर बड़े वाले काहिर में डाल देंगे लेकर लोग तो यहाँ पर हमने मूसर लिया हुआ है तो जिलका में रहले का छिलका है तो मूसर से आप छाटे खूनेंगे तो इसका छिलका जो है उतर जाएगा उसके बाद दाल एकदम फ्रेश हो जाएगा तुक्रे sectors हम बड़ी सी कराही में इसे हम छाट लेंगे कर लिया है तो आप सब इधर देख सकते हैं कि छाट नेक वाद जो छिलका होता है या छोटा-छोटा तूट कर छोटा हो गया है तो अब इसे हम साफ करेंगे है तो आप सब्सक्राइब है तो ऑह दादी हम यारे हमें एंपे खर लाए है तो यह दाड़ी हम्सरा दिखाएंगा रहार अच्छा प्यार हुआ है कि नहीं तो दादी आप देख के बतावें में डाल कंता ही बनावस पाहिवा बंदा आपने जवाने इसे बनावर्याया रीक तो दादी जी ने हमारा दाल जो है पास कर दी है कि इसी तरह पे हम लोग आवे जो है पासे की जबाने में बनाते थे तो आज कामरा वीडियो पैसा लगा दोस्तों अगर अच्छा लगा तो लाइक करना सेयर करना कमेंट करना फिर मिलते हैं एक नए रिस्पेक्ट सा तब तक भीली, बयाए बयाए